साथ्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्तुमिच जैन यूटूब चैनल में साथ्यों आज का सेशन स्टार्ड हो चुका है सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और वीडियो को अपने मित्रों तक सेयर जरू करिएगा ठीक है इसी प्रकार से दोस्तो रातरी 9 वजे अपना ये सेशन होता है और साथ्यों यहां पर आज हम पढ़ने बालें प्रगती बाद के बारे में ठीक है प्रगती बाद को पढ़ेंगे शबी लोग दोस्तो एप जरू डाउनलोड करना है सेल्फ स्टडी के लासे इसका एप अगर आप डाउनलोड कर लेते हो दोस्तो तो आपको यहां पर बढ़िया कोर्स लांच किया गया हिंदी साहित का हिंदी साहित का कोर्स दोस्तो मातर 30 तारिक तक आपको मिलने बाला 1100 रोपे में ठीक है तो इस 1100 के कोर्स में दोस्तो आप एडवीसर ले सकते हो यह ओफर सीमिस समाई के लिए है ना चाहे टीजीटी पीजीटी वाले हो पंजाब मास्टर के अडर वाले या पिर दोस्तो यू के लटी जो भी हमारे साहित हिंदी साहित वाले हैं वो आज ही दोस्तो इस को प्रगती बाद को यहां पर पढ़ने बाले हैं प्रगती बाद का आधार आपको बताना है प्रगती बाद का आधार क्या है जल्दी से कमेंट में आप लिख दीजिए प्रगती बाद का आधार क्या है पटाक से कमेंट में आपको बताना है क्या माना जाता है प्रगती का आधार लिखिए जल्दी से चार विकल्प आपके सामने होंगे दोस्तों पहला विकल्प होगा रहस्वाद दूसरा हाला बाद तीसरा होगा दोस्तों प्रकरती बाद हैना और चौता होगा द्वन्दात्मक बहुत एक बाद प्रगती बाद का आधार आपको बताना है कमें और प्रगतिबाद का जो आधार होता है वो होता है द्वंदात्मक बहुत एक बाद यनि कि आपका जो आसा जी बिल्कुल शही आंसर जो है वो डी नमर अमित जी हैना प्रगतिबाद के प्रबर्तक कौन माने जाते हैं ये उत्तर आपको बताना है और आपको राइट आंसर द दोस्तो कि जो प्रगतिबाद है कि द्वंदातमक बहुतेग बाद पर आधारत है तो सभी लोगों को पता है और प्रगतिबाद एक राज नेतेक एम समाज एक सब्द है मार्कसबादी विचार-धारा का साहित में प्रगतिबाद के रूप में उदय हुआ यानि कि जो राजन कि कॉस्चिनों की और बढ़ेंगे अंगला प्रशना हमें यहां पर देखेंगे हैना जल्दी से बताओ आपको चैन करना है कि प्रगतिबाद की प्रबर्तक कौन मार जाते हैं कमेंट में आपको लिखना है और कॉस्चिन यह बताना है दोस्तों कि किस रचना के द्वारा दोस अंत की घोषना किस ने की थी और वो रचना कौन सी थी जिसके माध्यम से एक घोषना की गई थी और आपको पता है बुलिसर एक युगांत रचना है कौन सी है युगांत रचना है युगांत रचना दोस्तों कि किस की मानी जाती है पंत की मानी जाती है ठीक है युगांत योगांत के माध्यम से पंत ने क्या किया छायाबाद के अंत की गोश्णा की और दोस्तों जब छायाबाद का अंत हो जाता है तो यहीं से प्रगतिबाद प्रारंब हो जाता है इसलिए दोस्तों आपको पता है कि पंत को प्रगतिबाद का प्रवर्तक माना जाता है ये भी आ मध्यकाल में भक्तिकाल और रीती काब के बीचता पंक्तियों के लेखा कोन है Content को लेखा का आपको बताना है और यहां पर आपका जो बिलकुर शही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या डाक्टर राम राम सरूफ चत्रवेदी ने कहा कि चायाबाद और उत्तर चायाबाद के बीच पैसा ही सम्मन देखता है जैसा मद्यकाल और मद्यकाल में भक्तिकाल और रीती काब के बीच था एक किस ने कहा एक अथन किसका है एक अथन है राम सरूव चुतरवेदी का राम सरूव चुतरवेदी को याद रखेंगे वो परियोक्त पंक्तियों की जो लेकाक हैं दोस्तो वो डाक्टर राम सरूव चुतरवेदी हैं इनको याद रखेंगे न हिंदी साहित एवं संबेदन का वेकास ग्रिंद की लेकत तो आपका उत्तर हुजाएगा डंक्टर राम स्वरूप चत्रुबेदी माने जाती है इन्दी साहे उत्ति शमबेदिना की वेकास की लेकत ठीक है इसको याद रखनेंगे अब अंगला कोस्चन जमॉन जल तुम अब बिक की रचनाकार क्वोन मान कमेंट में आपको लिखना है जल्दी से आपको बताना है जमून जल तुम काभई की रिचनाकार कौन है उत्तर चला जाता है केदारनाथ अगरवाल यानिकि आपका जो डी नमबर है वो बिल्कुल चाहिए है ना जमुन जल तुम काभी की रिचनाकार है किदारनात अगरवाल और दोस्तों जमुन जल तुम काभी की रिचनाकार किदारनात अगरवाल है और किदारनात अगरवाल अपनी काभी आतरा की आरंबिक दोर में बालेंदू उपनाम से रिचनाए करती थे अब यहां से question बन जाता है दोस्तो अगर आप से पूचा जाएगा कि बालेंदू उपनाम से कौन रचना करता था या बालेंदू उपनाम किसका है तो आप क्या बताओगे केदारनात अगरवाल का बालेंदू उपनाम किसका है किसका है किसका है उत्तर है दोस्तो याद रखना ठीक है इनका दोस्तों बालेंदू उपनाम था के दारनात अगरवाल का इसको याद रखेंगे युग की गंगा नींद के बादल फूल नहीं रंग बोलते हैं इनको अपन को याद रख देना है फूल नहीं रंग बोलते हैं आग का आइना ये मेरी तुम मार प् जिस तरह हम बोलते हैं उस तरह तू लेक और उसके बाद भी हम से बड़ा तू लेक ये पंक्ती किसकी है ये पंक्ती किसकी है कमेंट में बता दीजिए जल्दी से ये पंक्ती किसकी है पटा पट से सभी लोग आइंसर बताएंगे और सही उत्तर क्या हो जाएगा जल्दी से चैन करें कि जिस तरह हम बोलते हैं उस तरह उस तरह तू लेक और हमसे बढ़ा तू लेके ये जो पंक्ती हैं जिस तरह हम बोलते हैं उस तरह तू लेक और उसके बाद भी हमसे बढ़ा तू लेक है ये पंक्ती है भवानी प्रसाद मिस्र की किसकी है भवानी प्रसाद मिस्र क उत्तर चला जाता है विकल्प नम्मर डी की तरफ डी नम्मर अपना जो उत्तर है वो बिलकुर सही हो जाता है उपर युक्त पंक्तियों की रिचनाकार कौन है भवानी प्रसाद मिस्र है भवानी प्रसाद मिस्र को सहजता का कभी कहा जाता है इनके द्वारा रचित काब संग रहे है गीत फरोस, चकेत है दोख, गांधी पंच्तती, हैना बुनी हुई रस्ती, फुस्बू के सिलालेक, परिवर्तन जीये, स्रिकाल संध्या, इनकी रचनाय माने जाती हैं दोस्तों, इन्हें सहजिता का कभी कहा जाता है, किसे कहा जाता है सहजिता का कभी, भावानी प्र नाम से जाना जाता है, किस कभी को एक भारती उपनाम के नाम से जाना जाता है, यह अपन को चेहन करना है, तो बताइए प्रश्न किरमा पाच का, किस कभी को एक भारती आत्मा के उपनाम से जाना जाता है, माखलाल चुत्रवेदी, बालकर्ण सर्मा नभीन, मैत्री इश्र गुपतें या फिर स्रीधर पाठक किस कभी को एक भारती आत्मा उपनाम से जाना जाता है तो बली सर अगर भारती आत्मा उपनाम की बात करोगे तो वो जाना जाता है माखलाल चत्रवेदी को एक भारती आत्मा है ना माखलाल चत्रवेदी को जाना जाता है दोस्तों और एक नम्मर आपका बिल्को सही है माखरलाज चुतरवेदी को एक भारतिये दोस्तों आत्मा के नाम से जाना जाता है इनकी परसे दिकविता है कैदी और कोकिला कैदी और कोकिला है ना उस्प की अभिलासा उस्प की अभिलासा जबकि मेत्री श्रंगुप्त को राष्ट कभी के नाम से जाना जाता है तो एक भारती आत्मा आपको याद रखना है है ना और कैदी और कोकिला उस्प की अभिलासा कि माखलाज चुत्रवेदी की स्रेष्ट रचनाओं में ने गिना जाता है अब अंगला कॉस्चन आपको बताना है इस्तुती जी बताईए अंगला कॉस्चन बताना है कि हिमकरीटनी की रचेता कौन है हिमकरीटनी की रचनाकार आपको चैन करना है तब आपका राइट आंसर अंसे आदो जी हम करीटनी के रचेता कौन है माखलाल चुतरवेदी भबानी परचाद मिस्त्रे मेत्रेशन गुपत या फिर रनेंद्र सर्मा नरेंद्र सर्मा बताईए हम करीटनी के रचना कार में आपको कई बार बताया कि हम करीटनी और हम के लिए हम तरंगनी के लिए मिला था साहित तकादमी प्रुषकार सबसे पहले सबसे पहले हिंदी में साहित तकादमी प्रुषकार जो मिला था वो मिला था दोस्तों किसे हम तरंगनी रचना के लिए और हम तरंगनी रचना की रचनाकार कौन है माखलाल चत्रुबेदी ठीक कभी माखलाल चत्रवेदी हैं अन नाम इसकी हसंगत हो जाएंगे ठीक है अंगले वीडियो को अंगले कॉस्टिन की और हम बढ़ें कि रामधारी से दिनकर की बारे में आपको बताना है कि रामधारी से दिनकर की काब किर्टी कौनसी है लोकायतन पुरू छेत्र आर्या वर्त या फिर उनमुक्त रामधारी से दिनकर की काब किर्टी कौनसी है चार विकल्प है रामधारी से दिनकर की काब किर्टी आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा रामधारी से दिनकर की काब किर्टी रामधारी से दिनकर के बारे में अपन पढ़ते हैं कि सर इनकी एक किर् रचना है वोगी इस रचना के लिए उनीस तो बाहतर में कौंसा पुरुसकार मिल जाता है जोस्तो ग्यान पीट पुरुसकारullen कसे दिनकर की कहब किरति कौन सी है तुटर चला जाता है पुरू छेतर है ये सांस्कितिक धारा के कभी है इनको समय सूर अत्वा अध्यर का कभी कहा जाता है दिनकर को और वसी महा कब बिकिडिये 1972 इस्वी में भारतिये ज्यान पीट प्रोषकार प्रदान किया गया है ना और इनके द्वारा रचित प्रमो कृतिया इस प्रकार से दोस्तों रेणुक रेणुका, हुंकार, रसबंती, द्वंदगीत, रस्मी रती, दिल्ली और नीम के पत्ते ये रचनाय माने जाती है जबकि लोकायतन पंतजी का महा काब है है ना आर्या बर्त मौहलाल महतों मयोगी की तथा उनमुक्त सियाराम स्रण गुप्ति की रचनाय है प्रगतिबाद के संबंद में सही नहीं है चैन करिए ये चार बिकल्प हैं कथन भी आपके पास है इस कथन का आपको चैन करना है तो प्रशन किरमांग का आपका यहां पर है और प्रगतिबाद के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है प्रगतिबाद जन चेतना के साथ प्रिकिर्टी और कल् में स्वंदर खोचता है या पिर दोस्तों प्रगति बाद ने पहली प्रगति बाद ने पहली बार साहित्तिक चेत्रा को या थार्त बाद की और अग्रसर होने की प्रेणा दी पहली बार या प्रगति बाद की मूल प्रेणा मार्क्स बास्ति बेक्सेत हुई ये तो सही है प्रगति बाद सामाजेक या थार्ट की अविव्यक्ति को नहीं रचना का उद्देश मानता है को ही रचना का उद्देश मानता है और प्रगति बाद जन जीवन के साथ प्रिकृति और में स्वंदर घोचता है तो दोस्तों आपको पता है कि प्रिगति बाद में प्रिगति बाद में पहली बार साहतिक चेतना को या थार्त बाद की और अग्रसर होने की प्रेणा दी हैना तो यह जो आपका उत्तर है वो कौन सा हो जाएगा उत्तर हो जाएगा डी नमबर प्रगति बाद जन जीबन के साथ प्रकृति और कल्पना लोग में सुवंदर खोचता है एक अतन प्रगति बाद के संदर में सही नहीं है यानि कि आपका जो एक नमबर है ये नमबर सही होगा इसमें प्रगति बाद जन जीबन के साथ प्रकृति और कल्पना लोग में सुव आंदर खुछता है, एक नम्मर आपका सई होगा, बाकि D नम्मर आपका सई है, D नम्मर प्रगतिबाद सामाज ow अतरût बात की अविक्ति और रचना का उद्देश मानता है, ये तो सई है, ये मि-स्प्रेंट है, यहाँ पर पर ए नम्मर आपका सई हो जाएगा, ठीक है, प्र प्रगतिबाद सब्द का सरप्रतम प्रियोग 1942 सीश्वी में मुक्ती बोध ने अपने एक लेख प्रगतिबाद एक दरश्टी आगामी कल में किया था दोस्तों तो ये भी आपको याद रखेंगे प्रगतिबाद का सरप्रतम प्रियोग किस ने किया था तो ये किया था मुक् पूछा गया आप बताईए मासलबाद के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं मासलबाद के प्रवर्तक बताईए कौन माने जाते हैं हिंदी काब में मासलबाद के प्रवर्तक माने जाते हैं तो कौन मान जाते हैं ये तो अपने कई बार पढ़ा है कि सरहालाबाद अगर पूछो तो हरी बंसराए बच्चन मासलबाद अगर पूछो तो रामेस्टोर सुकल अंचल ठीक है तो इसको आपको याद रखनेना है कि रामेस्टोर सुकल अंचल ये नम्मर आपका सही है है ना मासलबा प्रियुक्त हुए और इनके द्वारा रचित रचनाए हैं मधुलिक्या अपरा जिता किरान बेला बरसांद के बाद ब्राम चिन आदी बाहरदय नहीं है पत्तर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं यहां पर आपका बिकल्प आजाएगा इस बिकल्प का अंसर आपको बता यहां पर आजाएगे यह बिकल्प है आपके हैना तो यह पंग्तियां बताना है यह पंग्तियां किसकी है तो आप पहले ही समझ गए दोस्तों यहां पर यह जो पंग्तियां है वो ग्याप्रसास सुकल सनेही की है ना द्वारा रचित हैं दोस्तों यह बाहरदय नहीं है प संस्ता मान जाती है अंजुजी कभिता जी प्रश्ण क्रमांक 11 रास्टी इस्तरInsya इस store की राजिस्तर या फिर हिंदी भासी प्रान्तियव तो प्रगतिसी लेकक संग आपको बता है कि दोस्तों ये प्रगतिसी लेकक संग किस इस्तर की संस्ता है तो ये है अंतर राष्टिय अंतर राष्टिय इस्तर की संस्ता है और बी नम्मर आपका सही है है ना प्रगतिसी लेकक संग अंतर राष्टिय इस्तर की संस्ता है इसकी स्थापना 1935 में सज्जाज जहीर ने लंदन में की थी 1935 में भारत में 1936 इसमीं प्रगतिसी लेकक संग की स्थापना हुई थी है ना लखनव में और इसका प्रतम अधिबेशन भी कहां पर हुआ था लखनव में है ना और दोस्तो इसके प्रतम अध्यक्ष भी कौन थे तो इनको याद रखेंगे 1936 प्रगतिबाद के जन्म में किसका योगदान है बताइए किसका योगदान है चायाबादी रोमानियत एवं पलायन बादी प्रिविर्ती का प्रगतिसी लेकक संग की स्थापना का माक्सबादी प्रभाव या वो परियोक्त में से सभी प्रगतिब प्रगतिबाद के जन्म में सभी लोग बताएंगे और राइट अंसर चला जाता है कि प्रगतिबाद के जन्म में किसका योगदान है तो परियोक्त सभी च्छायाबाद रोमानियत एवं पलायनबादी प्रगतिसी लेकक संग की स्थापना का हैना बार्गसबादी प्रभाव यानि की उत्तर आपका डी नमबर बिल्कुर शाई है आदुने किंदी साहित में प्रगतिबाद के जन्म में उपरियोक्त सभी परिस्तितियों का प्रभावित होकर का ब्रशना करने वाले कवी सामिलते दोस्तों मांक्सबादी या सामबादी ठीक है अंगला क्वेस्चन आपको बताना है मैं उस जनपत का कभी हूँ का ब्रचना किस कभी की है मैं उस जनपत का कभी हो अब सात्यों जिन्भी सात्यों ने अभी तक Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया है वो एप को जरूर डाउनलोड करेंगे एप को डाउनलोड करना है आपको और जिन्भी सात्यों को एडवीसन लेना है वो एडवीसन ले सकते हैं ठीक है एडवीसन जरूर ले दोस्तों 30 तार हूं यानि कि आपका राइट अंसर हो जाएगा त्रिलो चन त्रिलो चन यानि C दोस्तो है एक तो स्यों मंगल से सुमन की भी रचन मिट्टी की बढ़ात है और त्रिलो चन की भी रचन मिट्टी की बरात है अब कंफ्यूज नहीं होना यहां पर नहीं तो कहीं पर आपको मिल जाए बोले मिट्टी की बरात की रचना कार कौन है तो आपको याद रख लेना कि मिट्टी की बरात तरे लोचंजी की भी रचना है और दोस्तों सिव मंगल से सुमन की भी रचना है ठीक है तो मि पुर्वा, योग की गंगा, नीद के बादल और आख का आईना, ये केदार नात अगरवाल की हैं, है ना, बाकी नागरजुन की योगदारा यात करना, सतरंगे पंखें पंखों वाली, भसमांकोर, तुमने कहा था और प्यासी पत्राई आखें, ठीक है, त्रलोचन का बास्त नाम क्या है, हैना, उत्तर बताना है, त्रलोचन का बास्त्विक नाम क्या है, उत्तर है, बासू देयोसें, बासू देयोसें है, यानि कि आपका एक नमर जो है, एक नम्मर आपका ये बासु देवसें बिल्कुल सही हो जाएगा तिलोचन जी का बास्त्विक नाम था सतीज जी ठीक है तिलोचन का बास्त्विक नाम बासु देवसे था इनका अपनाम तिलोचन था मुक्ति बोद ने तिलोचन को अबद का किसान कभी कहा है ये question बहुत ही बढ़िया बनता है यहां पर कि त्रिलोचन को अबद का किसान कभी किस ने कहा मुक्ति बोध ने किसे त्रिलोचन को या अबद का किसान कभी किसे कहा जाता है तो आप लगा देना त्रिलोचन है ना जिनका की बास्तविक नाम था बासू देओ और इनके द्वा का कभी हूँ अरगान है ना अरधान दोस्तों और तुम्हें सौपता हो फूल नाम है एक अनकहनी भी कुछ कहनी है अनकहनी भी कुछ कहनी है ये दोस्तों त्रलोचन की रचनाय मान जाती है जिने की अबद का कभी कहा जाता है अमिता जी अबद का कभी कहा जाता है ने अंगल कॉस्चन है कौन सा सुमेलित नहीं है यहां पर सुमेलित नहीं है बताना है तो सुमेलित करिए मुक्ती मार्ग के रिचनाकार कौन है प्रिगलते पत्तर अजे खंडहर और प्रलय सिर्जन के रिचनाकार कौन है तो बताइए कौन सी सुमेलित नहीं है और यहां पर आपको पता है बुलिसर मुक्ती मार्ग ये तो भारत भूशना गरवाल की है पिगलते पत्तर रांगे रागव की है अजे खंडहर अजे खंडहर इनराला की नहीं है प्रिलाइ सिर्जन ये सिव मंगल चेशुमन की ये तो भूशना गरवाल पिगलते पत्तर की रांगे रागव इसरुना अजे खंडहर की रागव है और दोस्तो परिलाइ सिर्जन ये सियो मंगल चेशुमन की रचना है इन में से कौन सी नागरजुन द्वारा रचित नहीं है पासानी चंदना या फिर ये चार विकल्प हैं चार में से आप लोग चेन करिए उत्तर क्या हो जाएगा इसका सही कौन सी नागरजुन द्वारा रचित नहीं है पासानी नहीं है रविंद किप्रती चंदना या फिर कला और बूरा चांद कौन सी रचना है जो दोस्तो नागरजुन की नहीं है ये आपको बताना है और आपका बिलकोश सही आंसर है बुलिसर कला और बूरा चांद की रचनाकार पंत जी है सुमित्र अनन पंत जी जिरे 1960 में साहित अकादमी प्रुष्कार भी मिला था हैना नागरजुन की तो पासानी है रविंद के पिरती है चंदना भी है लेकिन करा और बूरा चांद न नहीं बलकि ये पंत द्वारा रचित है दोस्तो इस किर्टी पर 1960 में इने साहित अकादमी प्रुष्कार मिला था हैना जबकि बादल को घरते देखा पासानी सिंदूर तिलकित भाल तुमारी दंतुरिन मुस्कान चंदना पांच पूत भारत माता के पांच पूत भारत मात हैना रविंद के पिर्ती कालिदास हरीजन गाथा अकाल और उसके बाद और नागरजन द्वारा रचित इरचनाय माने जाती है हरीजन गाथा भी दोस्तो नागरजुन की है हैना रविंद के पिर्ती कालिदास ये भी माने जाती है अंगला क्वेश्चन है कबीर के उपरां हर विद्वन्सकारी और जन विरोधी सक्ती को सरवाद एक खुली चुनवती देने वाले साहितकार जो थे वो कौन थे बताईए कुंते कबीर के उपरांत हर विद्वन्सकारी और जन विरोधी जन विरोधी सक्ती को सरवादे खुली चुनोती देने वाले साहितकार हैं तो कौन है निराला, नागरजुन, दिनकर या पर हरियोद कबीर के उपरांत आपको बताना है तो कबीर के उपरांत हर बिदवन्सकारी और जन ब्रोधी सक्ती को सरवादे खुली चुनवती देने बाले जो साहितकार माने जाते हैं वो माने जाते हैं कौन नागरजुन नागरजुन और उत्तर चला जाता है बिकल्प नम्मर वी की तरफ नागरजुन आपका राइट आंसर है कबीर के उपरांत हर बिदवन्सकारी और जन ब्रोधी सक्ती को सरवादे खुलू चुनवती देने बाले साहितकार जो माने जाते हैं वो नागरजुन और नागरजुन का एक क्वेश्चन आता है कि इनका बास्त्विक नाम क्या था इनका बास्त्विक नाम क्या था दोस्तों बैदनात मिस्त्र नागरजुन का बास्त्विक नाम क्या था तो उत्तर लगाना है बैदनात मिस्त्र बिस्रुवाती दिनों में माली उपनाम माली उपनाम से रचना लिखते थे हैं ना और नागरजुन यो कभी होने के साथ उपन्यासकार और मैथल के स्रिष्ट कभियों में जाने जाते हैं अब ये माली भी आपको याद रख लेना है ये नोट्स कर लेना नागरजुन का बास्विक नाम बैदनात था और दोस्तों कभी अगर माली उपनाम इनका पूछ लिया जाए तो इनका एक उपनाम माली भी है और इन्हें नागरजुन भी कहा जाता है तो नागरजुन माली और बैदनात मिस्त्र है ना विस्तुरुवाती दिनों में माली नाम से लिखते थे दोस्तों ये भी आपको याद रख लेना ठीक है कौन का द्वंदात Mikey भौत एक बिकास बाद किस कापधार का आधार है नई कविता का प्रिगति बाद का शमानांतर कविता का या फिर इनवे से कोई नहीं हाँ यात्त्री नाम से भी मैथली में लिखते थे बहुत बढ़ या उन्हें थो ये यात्तRI नाम से भी लिखते थे मैथ मेथली में नागर जुन्जी कि आप तरी नाम से मेथली में लिखते थे है ना द्वन्दात्मक बहुतिक बाद विकास बाद किस काबधारा का आधार है नई कविता का प्रगति बाद का समानतर कविता या पहरेन में से कोई नहीं तो द्वन्दात्मक बहुतिक बाद विकास बाद आपसे पूछा गया किस काबधारा का आधार है तो वो काबधारा कौनसी है वो काबधारा है प्रगती बाद यनि कि आपका प्रगती बाद बिलको सही है सोशन का ब्रोध हैना प्रगती बादी काबी की सबसे बड़ी बिसेश्टा है सोशन का ब्रोध किया गया इसमें इसके अनुसार किसारों मजदूर एकोकर अपने उपर होने वाले सामन्तों और पूझी पतियों के अत्याचार का ब्रोध करेंगे प्रगती बादी कापधारा में सोचतों की दीनता का चित्रन, सोसक बर की पृती घरना, क्रांती की भावना, एवन द्वन्दात्मक बहुत एक बाद, विकास बाद आदी की विसेश्ताओं की दर्सन इसमें मिलते हैं इसको अपन ने याद किया, अंगले क्वेस्ट्न की ओर बढ़ेंगे, अंगला जो अपना प्रशन है साथियो वो इस प्रकार से है, प्रगती बाद, प्रगती बाद के अंतरगत आपको बताना है कौन सा बिचार आमान है, ए उत्तर आपको बताना है, या थार्त बाद, रूप बाद, समाज बाद या फिर दोस्तों पदार्थ बाद, प्रगति बाद के अंतरगत कौन सा रूप अमानन है, कौन सा बिचार अमानन है, यह आपको चैन करना है, सभी लोग लाइक जरू कर देना, साथ यो सेल्प स्टेडी किलासेस में हिंदी साहित के कोर्स को, कोर्स प्रगति बाद के अंतरगत कौन सा बिचार अमानन है, तो उत्तर चला जाता है रूप बाद, रूप बाद, यहनि की बी नमबर आपका, बिलकोश है रूप बाद, प्रगति बाद का सेदानतिक, आधार, मार्क्स का दुन्दात्मक भोतिक बाद है, राजनीती के छेतर में जो समाजबाद है, या सामबाद है, तथा या थार्त बाद या पदार्त बाद है, साहत के छेतर में बही प्रगति बाद है, हैना प्रगति बाद काल में निम्नलकित बर्क के जीवन की प्रतिष्टा हुई, इसी युग के कभी जीवन की अथार्त धरातर प्राउतीन कर समा अंगला question है दो राह समय के रत का धर्द नाद सुनो है ना और संगासन खाली करो की जनता आती है यह पंक्ती बताईए किसकी है संगासन खाली करो की जनता आती है बीस का अंसर बीस का बताऊगे दो राह के समय का उत्तर आपका बिलकुश सही आंसर है यहाँ पर कि दोस्तों संगासन खाली करो की जनता आती है यह रामधारी से दिनकर रामधारी से दिनकर द्वारा उद्रत जो पंक्तियां है दोस्तों ब पूछी गई, हैना दो राह समय के रत का धर्द नाद सुनो, सुलाम धारी से दिनकर, तुमको पीना में ढूडा, तुमको ढूड़ेगी पीना, महादेवी बरमा की पंक्ती, हैना चित्र मैं कीरिना अधूरी सकी वो मुझ से कह कर जाते की मैंत्री श्लंगूपति की मानी जात पुरू छेत्र, पुर्वसी या फिर्धारा, दिनकर की काब रचना कौनसी नहीं है, प्रश्न किर्मांक 20 बन का आंसर आपको बताना है, दिनकर की कौनसी नहीं है, तो अपनने पढ़ा है कि सर हुंकार तो दिनकर की है, पुरू छेत्र भी दिनकर की है, पुर्वसी के रचनाकार भी दिनकर हैं, लेकिन ये तिरधारा, तिरधारा तो ये बोले सर सुविद्रा कुमारी चोहान की है, सुविद्रा कुमारी चोहान की हुंकार, रस्मी, पुरू रचना हैं संस्कृति के चार अध्याए सुद्ध कविता की खोज है ना दिनकर की ये डाइरी है अधैर का कभी किसे कहा जाता है उत्तर चैन कर ये बढ़िया प्रशने है लाइक सबी लोग जरू कर दें और सात्यों जिन भी सात्यों ने एप को डाउनलोड नहीं किया सेल्प किसे कहा जाता है अधैर का कभी कहा जाता है दिनकर को दिनकर को कहा जाता है और एक नम्मर आपका दिनकर बिलकूर सही हो जाता है राश्टिय सांस्किति कापधारा के सबसे ससक्त कभी रामधाई से दिनकर को अधैर का कभी कहा जाता है दिनकर जी का जन में शिमर्या जिले मुगेर बिहार में हुआ था आप बिहार सरकार की अधीन सब रजिस्ट्रार राजसभा की सदस भागल पूर विश्विद्याला की उपकुल पती जो दोस्तों आप रहे चुके हैं इनके बारे में अपन को याद रखना है अंगली प्रशन की और हम चर्चा करेंगे कि प्रग समदारी से दिनकर को हैना आगोर राक का कभी भी कहा जाता है और प्रगती बाद में किस विचार धारा का कुद्या माना जाता है और उत्तर चला जाता है बिकल्प नमबर एकी तरफ ये नमबर आपका साही है प्रगतिवाद में माक्सबाद बिचारधारा का उधाय माना जाता है एस समाच को सोसक वा सोसित बद दो वर्गों में बाटा बाटता है हिंदी साहत में प्रगतिवाद सन 1936 से 1943 इसमी तक माना जाता है दोस्तों और 1936 में लखनव में मुंसी प्रेमचंद की अध्यक्स्ता में पहला सम्मिलन नागरजुन केदारा तगरवाल रामिला सरमा नामबार सेयादी इस बाद के प्रमुक साहितकार भी रहे हैं प्रगती बाद के हैना अंगला क्वेश्चन है कि ह हिंदी साहित में प्रगती बाद का उदय कप से माना जाता है बताईए चार विकल्प हैं हिंदी साहित में प्रगती बाद का उदय आपको बताना है तब आपका राइट अंसर क्या होगा हिंदी साहित में प्रगती बाद का उदय आपको चैन करना है कि प्रगती बाद का उ प्रगतिबाद का काल था और उत्तर आपका बी नंबर बिलकुँ सही है प्रगतिबाद में। प्रगतिबाद में। कुंते प्रेमचंद सन 1935 इसवी में एम फास्टर के सवापतित्त में प्रोग्रेसिव राइटर्स एस्सेशन नामकंतराश्टी संस्ता का प्रतम अधिबेशन पेरेस में हुआ इसके पस्चा सन 1936 में सज्जाज जहीरो डाक्टर मुलकराज आनंद के प्रेतनों से भरत में प्रगती सी लेकक संका प्रतम अधिबेशन भी हुआ इसको आपको याद रख लिना ठीक है अबे सुनबे गुलाब भूल मत गर्पाई कुस्बू रंगो आब ये पंक्ति किसकी है ये पंक्ति आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा लाइक जरू करिए सभी लोग लाइ प्रगती बाद से है या पhrट दोस्तो सवानांतर कभिता से तो ये भूल मत गर्पाई कुस्बू रंगो आब ये प्रगती बाद से है उत्तर एक नम्मर आपका बिलकुर सही है ये नम्मर आपका सही है ठीक है tgt pgt के लिए दोस्तो जल्Д ही 125 प्रष्णों के मॉड़ल टेस पेपर में एडवीसर लेना है वो ले सकते हैं जल्दी लांच होंगे 125 में से आप प्रगति बादी कभी हैं तो प्रगति बादी कौन है आपको कमेंट में लिखना है जल्दी से लिखिए प्रगति बादी कभी कौन मान जाते हैं जैसंकर पिरसाद मुक्ति बोध केदारनात अ कभी हैं लिखिए सभी लोग चार विकल्फ हमारे सामने मौझूद हैं चार में से आपको आंसर का चैन करना है प्रगति बादी कभी बताना है और यहां पर आपका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा क्या केदारनात अगरवाल के दोस्तों इनके बारे मे माना जाता है हैना और प्रगति बादी दोस्तों आपने आलूचक पड़े होंगे एक राम बिला स्थर्मा हैना और प्रगति बाद में दोस्तों अपन ने देखा कि प्रगति बाद के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं शुमित्रा अनंदन पंत है बारा रचित करती हैं योग की गंगा योग की गंगा नेंद के बादल फोल नहीं रंग बोलते हैं आग का आइना और अपूर्बा ये सारी की सारी जो रचना हैं दोस्तों ये क्या माने जाती है ये प्रगतिवादी कभी की रचनाय माने जाती है प्रगतिवादी कभी यानि क प्रमो कभी कौन नहीं है बताईए नहीं है बताना है चार विकल्पे अब नहीं है चैन करना है आपको 28 का आंसर चैन करिए प्रगति बादी कभी कौन नहीं है चैन करें प्रश्ण की रमांग 28 नागर्जों दिनकर मुक्तिवोध या फिर अग्य तो फटाक से देखते हैं सब सबसे पहले आंसर बताता है प्रगति बादी कभी कौन नहीं है इसका आंसर आपको बताना है तो आपने पढ़ा है कि नागर्जुन तो है इनका बास्तविक नाम क्या था इनका बास्तविक नाम था बैदनात नागर्जुन का हैना यह तो प्रगति बादी माने जाते हैं द क्रियोग बादी पुष्प्र करेंगे पुष्प की अविलासा नामक प्रस्द्र कविता किस्ने लिखी बधिया क्वेश्चन है सरल क्वेश्चन है आसान क्वेश्चन से से आना चाहिए बताइए तो पुस्प की अभिलासा पुस्प की अभिलासा नामक पिरसिद्ध कविता किसने लिखी 29 का ये उत्तर आपको चैन करना है किसने लिखी पुस्प की अभिलासा करिये चैन और यहां पर आपका बिलकुल सही आंसर हो जाएगा बात पुस्प की अभ माख्रलाल चत्रवेदी यानि कि आपका उत्तर चला जाता है बिकल्फ नम्बर एक की तरफ ये नम्बर आपका बिलकुर शही हो जाता है ठीक है। ये दोस्तों लिखी है इसको याद रखे ना माखलाल चत्रवेदी द्वारा लिखेत के पुस्प की अविलासा कभीता सभी लोगों को लगबग पता है हिंदी के आधुने काल के दुवेदी यूगीन कभी माखलाल चत्रवेदी राष्टिय कापधारा के कभी है और एक भारती आत्मा उपनाम से प्रसिद्द है अगर कभी आप से पूछा जाए कि एक भारती आत्मा उपनाम से प्रसिद्द जो है वो कौन है तो आप क्या सा बीरत से पूर्ण राष्टिय का भीता लिखी है ना हिम क्रीटनी इनकी रचना है हिम तरंगनी माता तथा समर्पन आदी माकरला चुत्रविदी के काब संग्राय माने जाते हैं कुमकुम रस्मी रेका अपलक क्वासी हम विस्पाई जनम के विनुवा इस्तबं तथा उर्म अब आपको बता है मिलन पतेक मांसी स्वपन कविता को मोदी आदी राम नईस्तरपाठी की रेचना हैं ठीक है गंगा उत्रण उद्धाव सतक हरिश्चंद हैना हिंडोला स्रंगार लहरी कलकासी कलकासी उद्धाव सतक इस सारी की साही रचना किसकी हैं दोस्तों यह माने स्याती जगनना दास रतना करकी ठीक है यह सारी रचना यह आपको परना है अब आपको बताना मौर बेजय किसकी रचना है मौर बेजय की रचना कार कौन है एक ऍट व यह क्वेस्चन तो कई बार आया है चैन करना है आपको मौर बेजय किसकी रचना है मेत्रीशन गुपति की, स्याराम स्रन गुपति की या फिर स्याम नारायन पंडे या इन्हें से कोई नहीं मौर बेजय की रचना कार कौन है प्रश्ण की रमांग 30 और यहाँ पर मौर बेजय की बात हो रही है मौर बेजय किसकी रचना है उत्तर चला जाता है शियाराम स्रन गुपति शियाराम स्रन गुपति यानि कि आपका B नमबर बिलको सही है मौर बेजय की रचना कार कौन है शियाराम स्रन गुपति है B आपका बिलको सही आंसर ठीक है मौर बेजय की बारे में मौर बेजय सिया राम स्रन गुपति की किर्टी है और इनकी अन्य रचनाओं में पाथे पाथे इनकी रचना है गोध और नारी अन्ते मकांचा गोपिका बापू अनात आद्रा और बिसाद है ना की रचना इनकी मानी जाती है दोस्तों किसकी सिया रा पताईए प्रगतिस्री लेकक संग की स्थापना प्रगतिस्री लेकक संग आपको पता है दोस्तों कि अगर लंदन की बात करते हैं तो लंदन में ये 1935 में स्थापित हुआ था है ना सज्जाद आधी यह से बहुत सारी विद्वान थे जोनों ने दोस्तों प्रगतिस्री ले लेकक संग की स्थापना में दोस्तों योगदान दिया था लेकिन अगर बात करें भारत में तो भारत में प्रगतिसी लेकक संग की स्थापना हुई थी 1936 में और ये प्रतम अधिवेशन हुआ था दोस्तों कब प्रतम अधिवेशन हुआ था लखनव में हैना अगर बात करें 1935 में एम फास्टर के सभापतेत्व में पेरिस में प्रेग्रेसिव राइटर से स्वेसिय नामक अंतराश्टी संस्ता का प्रतम अधिवेशन हुआ और दोस्तो है ना 1936 में सज्जाज जहीरो मुलकराज आनन्द के प्रेयात्नों से भारत में भी संस्ता की साका खुली यह भी आपको याद रख़े ना ठीक है इनको आपको याद रख डेना और दोस्तो प्रतम अधिविशन के अध्यक्ष कुं थे लखनव में वहा था और इसके अध्यक्ष थे प्रयमचन्द कौन मान जाते हैं प्रयमचन्द इसको याद रख डेना ठीक है अंगला कोस्चन नागर जुन किस बर्ग के कभी है कि आंसर आपको चैन करना है ये चैन करिए चाया बादी प्रगती बादी हैना दुवेदी युगीन या फिर प्रियोग बादी नागरजुन किस बर्ग के कभी माने जाते हैं प्रशन किरमांग 32 में और 32 में नागरजुन की बात हुई है तो नागरजुन तो आपको पता ही है कि सरे नागरजुन जो है इनका बास्तविक नाम क्या था बैदनात क्या था बैदनात और प्रगतिबादी कभी मान जाते हैं ठीक है तो उत्तर कहा चला जाता है बिकल्प नमर वी की तरफ वी नमर आपका बिलकुछ आई हो जाता है अंगले कोश्चन की और बढ़ेंगे अंगल रचना करने बाले कभी नागरजुन का बास्तविक नाम क्या था बैदनात और नागरजुन यात्री उपनाम से लिखते थे दोस्तों काई में लिखते थे मैथली में मैथली में यात्री उपनाम से लिखते थे ये भी आपको याद रखे ना इनकी रचनाओं की जब भी बात होती तो योगधारा सतरंगे पंकों बाली प्यासी पत्राई आकें बसमांकुर तालाप की मशलियां हैना खिचली बिपलाव देखा हमने तुमने कहा था और हजार हज बाहों बाली पुरानी जूतियों का कोरस ये सबी दोस्तों नागरजुन की रचनाएं मानी जाती हैं है ना यात्री नाम से कौनसी बाहसा में लिखते थे मैथली में एक क्वेस्चन भी कई बार आया है कि यात्री नाम से मैथली में लिखते थे कौन नागरजुन ठीक है अ दोस्तों ये बताना है रामधारिस ने दिनकर की वो रचना कौनसी है जिसे आधुने की युग की आधुने की युग की गीता कहा गया और वो रचना मानी जाती है कौनसी कुरू छेत्र कुरु छेत्र के आदने की उक्की से गीता कहा जाता है रेणुका फंकार और्वसी और कुरु छेत्र को रेणुका भी दिनकर की है है ना हुंकार भी दिनकर की है पुरवसी भी दिनकर की है कुरू छेतर भी दिनकर की है लेकिन आदुने की गीता कहा जाता है किसे कुरू छेतर को है ना कुरू छेतर को रामधारी से दिनकर की किरती कुरू छेतर को आदुने की गीता कहा गया पुर हिमालाई का संदेश, कलिंग विजय और बुद्ध देववादी इनकी रचनाय माने जाती हैं किसकी दिन करजी की। अंगला कॉस्चन है आयूस जी हल्दी घाटी बीरस प्रदान प्रबंद काब है तो कौन सा है? हल्दी घाटी बीरस प्रदान प्रबंद काब है श्याम नाराण पांडे नबीन शोहला दुवेदी या फिर इनमें से कोई नहीं हल्दी घाटी बीरस प्रदान प्रबंद काब कौन सा है? वो माना जाता है श्याम नारण पांडे हैना श्याम नारण पांडे यनकी ये नम्मर आपको बोले स्याम को हल्दी स्याम को क्या लग रही है हंदी हल्दी लग रही है तो हल्दी से हल्दी घाटी और स्याम से स्याम नारण पांडे हैना तो उत्तर कहां चला जाता है विकल्प रचनाए हैं जै हनुमान हैना तुमुल रिमजिम हलदी घाटी तता जोहर ये माने जाती है स्याम नाराण पांडे की रचनाए हलदी घाटी तो याद रख लिए न ये तो पूछी जाती है रामदाई से दिनकर को किस किर्टी पर ग्यान पीट प्रुषकार प्राप्त हुआ दोस्तों कौन सी किर्टी पर इन्हें घ्यान पीट प्रुषकार मिला था दिनकर जी को और वसी के लिए पुरू छेतर के लिए साम धैनी के लिए या फिर हुंकार के लिए करिये चैन प्रशन किर्मांग के अपना रामधाई से दिनकर को किस किर्टी के लिए घ्यान पीट ने मिला था बताईए चैन करिए सबी लोग फटा फट से उत्तर बताते जाएं जो भी साती ने अभी तक दोस्तों सेल्फ इस्टडी किलासिस का एप डाउनलोड नहीं किया है वो प्लीज एप डाउनलोड कर लें और अपने अध्यन को नरंतर बहुत अच्छा बना सकते हैं अब आपको रामदाई सेंधिनकर को बताना है कि किस किर्टी पर ग्यान पीट प्रुसकार इन्हें मिला था ग्यान पीट प्रुसकार किने मिला था किस रचना के लिए मिला था तो आपको बैसे भी पता है कि औरवसी के लिए इन्हें मिला था 1972 में औरवसी के लिए इन्हें अब योगधारा की रचेता आपको बताना है योगधारा के रचेता कौन है योगधारा के रचेता कौन है योगधारा के रचेता कौन है बताईए योगधारा और अभी अपन ने पढ़ा भी है क्या पढ़ा है कि सर योगधारा के जो रचेता है वो रचेता है कौन नागरजुन इनका बास्तविक नाम क्या था पुलिसर बैदनात है ना ये मैतली में किस नाम से लिखते थे तो मैतली में लिखते थे यात्री नाम से ठीक है ये भी सबी को पता है तो उत्तर चला जाता है सी की तरफ सी नमर आपका बिलकुँ सही है युगधारा इनकी रचनाओं में युगधारा सतरंगे पंकों वाली हैना प्यासी पत्राई आखें भसमांकुर ठीक है तालाव की मचलियां तुमने कहा था खिचली विपलाओ देखा हमने नागरजुन की रचना हजार हजार बाहों वाली प्रानी जूतियों का कोरस नागरजुन की प्रमक काब किर्तियां माने जाती है दोस्तों है ना यहां पर काब संग्रोओं के साथ सुमेलित करना है आपको कूट भी नीचे दिया है कूट में से चैन करिये और सुमेलित करिये कि फूल नहीं रंग बोलते के रचनाकार कौन है बुनी हुई रस्ती के रचनाकार कौन है या फिर योगधारा के रचनाकार कौन है जल्दी से बताइए सबी लोग बुनी हुई रस्ती के रचनाकार कौन है कमेंट में लिखिए बुनी हुई रस्ती के रिचनाकार कौन माने जाते हैं कमेंट में आपको लिखना है बुनी हुई रस्ती और नागरजुन की कौन सी किर्थी है किदानात अगरवाल की कौन सी है भवानी प्रसाद मिसर की कौन सी किर्थी है माली भी इनका उपनाम है दिनेश जी बिलकुँ शही है ना तो यहाँ पर आपका उत्तर चला जाएगा दोस्तों क्या सी की तरफ ठीक है सी तरफ आपका बिलकुँ सही हो जाएगा यानि कि दोस्तों नरेंदर सर्मा का अपन ने देखा प्रवासी के गीत यह है हैना नागरजुन की अपन ने युगधारा पड़ी है केदार ना तगरवाल की फूल नहीं रंग बोलते हैं भवानी परसाद मिस्र की बुनी हुई रस्ती हैना तो इस प्रकार से अपना यह हो जाएगा यहाँ पर देख लो सीधे सीधे पुलिसर हैना नरेंदर सर्मा प्रवासी के गीत नरेंदर सर्मा की रचना प्रवासी के गीत है नागरजुन की रचना युगधारा है केदा ना तगरवाल पूल नहीं रंग बोलते हैं ठीक है भवानी परसाद मिस्र बुनी हुई रस्ती और कुमर नारान आत्म जाई ठीक बालकर्ण सर्मा नवीन का सर्परतम प्रकासित काब संगरे है तो कौन सा है बालकर्ण सर्मा नवीन का हमें बताना है क्वासी और मिला रस्मी रेखा या फिर कुम कुम यानि कि आपका 38 का अंसर बालकर्ण सर्मा नवीन का सर्परतम प्रकासित जो काब संगरे है वो आपको ब शर्प्रितम प्रकासित बताना है और अपने पढ़ा भी है कौन सा है सर्प्रितम? 38 का आंसर बताना है आपको और यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कुम कुम यहना बालकर्ण सर्मा नवीन का प्रिथम प्रकासिट जो काब संग्रा है वो काब संग्रा है कुम-कुम यहनी आपका उत्तर डी नमबर कुम-कुम सही होगा बालकर्ण सर्मा नवीन का प्रिथम प्रकासिट जो कविता संग्रा है दो तो वो कुम-कुम है एना इसके अत्रिक नवीन के अन्न काविगरन तुरमिला आपलक रस्मी रेका और कुवासी ये माने जाती ठीक है कौन सी रचना रामधाई से दिनकर की नहीं है रामधाई से दिनकर की कौन सी रचना नहीं है बताईए जल्दी से कौन सी रचना नहीं है दिनकर जी की तो यहां पर रामधाई से दिनकर की जब बात होती है तो इनकी रचना नहीं है अध्यात में चिंतन अध्यात में चिंतन दिल्ली है इनकी रचना रेनुका भी है नीम के पत्ते भी है तो कुणशी नहीं है अध्यात में चिंतन नहीं है यानी कि आपका ए नमबर दिनकर की रचना नहीं है और रहुंकार की बात करें तो हुंकार है रसबन्ती भी है पुरू छेत्र है शाम धहनी है नील कुसम है दिल्ली है ठीक है यह सारी रचना माने जाती हैं दोस्तों निम के पत्ते भी पूछी जाती है, ठीक है निम के पत्ते के रिचनाकार कौन है, एक हतोड़े वाला घर में और हुआ किसकी पंक्ती है, उत्तर चला जाता है केदारनात अगरवाल की, किसकी पंक्ती है केदारनात अगरवाल की और ए नम्मर केदारनात अगरवाल आपका बिलकुँ सही हो जाता है केदारनात अगरवाल प्रगतिवादी प्रगतिवाद के प्रमुक कभी हैं हैना एक हतोड़ा बाला घर में और हुआ आज नदी बिलकुल उदास थी हैना इन पंक रचनाय अपन को याद करना है ठीक है रचनाय हमेशा पूछी जाती हैं बढ़ते हैं अंगले क्वेश्चन के ओर अंगले प्रस्ण को देखते हैं इन मैंसे कौन सा कभी इन मैंसे कौन सा कभी प्रगति बादी नहीं है ये क्वेश्चन तो कई बार पूछे जाते हैं और प्र प्रगति बादी जो कभी है वो कौन नहीं है यह प्रशन आपको बताना है कौन सा कभी प्रगति बादी नहीं है और इसका सही उत्तर होगा है आपका कि जो प्रगति बादी नहीं है वो कौन नहीं है भवानी प्रसाद मिस्र है ना यानि कि आपका जो बी नंबर है वो बिलको शय है ठीक है भवानी प्रसाद मिस्तर आपका सभी हो जाएगा दोस्तों हरी भवानी सकुन करे सेरे नरे रगु धरम करे भवानी प्रसाद प्रियोग बादी कभी माने जाते हैं तो केदा नात अगरबाल बासु देव स्ते हैं त्रिलो चन श्यो मंगल शेंश्चोमन ये प्रगति बादी कभी माने जाते हैं जबकि भवानी प्रसाद मिस्तर ये प्रियोग बादी कभी है और ये दूसरे त इस्वर की अध्यक्ष्टा में और कबूतर है ना आ कबूतर कबूतर आत्मत्या की ब्रुद्ध और जलसाघर ये रचनाए कौन सी हैं ये रचनाए किसकी हैं ये आपको सुमेलित करना है तो करिए सुमेलित इस्वर की अध्यक्ष्टा इरचना किसकी है या पिर अब आ कबूतर कबूतर या प्रात्मत्या के बुर्द या जलसाघर और यहां पर आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा कि इस्वर की अध्यक्षता में लीला धर जगूरी है ना आ कबूतर कबूतर के रिचनाकार ओदै प्रिकास आत्महत्या के रगवीर सहाई जलसाघर के रिचनाकार शिरीकांत और सतरंगे पंकों बाली के नागरजुन अब आपसे अगर पूछा जाए कि इस्वर की अध्यक्षता में के रिचनाकार कोण है लीला धर जगूरी है आ कबूतर के रिचनाकार कोण है उदै प्रिकास है आत्मत्या के बुर्द्य के रिचनाकार कोण है रगवीर सहाई है ना जलसागर के रिचनाकार कोण है तो स्रीकांत है सतरंगे पंके बाली के रिचना किसने की तो वो की नागरजुन ने की रिचनाएं आपको याद करना है यह हमेशा पूछी जाएंगी हालाबाद के प्रवर्टक कोण है यह कोश्चन तो अभी पूछा गया था पंजाब मास्टर गैडर में हालाबाद के प्रवर्टक कोण है बताईए कोण मान जाते हैं दोस्तों मासलबाद और हालाबाद मासलबाद और हालाबाद यह दो चले थे अब मासलबाद तो आपको प्रबर्तक कौन माने जाती हैं कि उत्तर आपको चेन करना है सभी लोग चेन करेंगे उत्तर को हालाबाद के प्रबर्तक और आपने बताया है कि सर हालाबाद के प्रबर्तक अगर आपने पूछा है तो आप हरीबंसराय बच्चन को लगा दीजिए हरीबंसराय बच्चन ये हाला बात के प्रवर्तक हैं अब इनके बारे में इनकी जो रचनाय पूछी जाती है दोस्तों हरीबंसराय बच्चन की मदुवाला, मदुसाला, रसकलस ये पूछी जाती हैं और दोस्तों ये हाला बात के प्रवर्तक माने जाती हैं है ना इन्हें च्छाई रॉमांस का कभी भी कहा जाता है या प्रेम और मस्ती का काब भी ने कहा जाता है इनके काब को ठीक है इनको भी याद रख लेना ठीक है और दोस्तों के जो हालाबाद के प्रवर्तक है वो कौन है तो वो है हरीबंसराय बच्चन मासलबाद के प्रवर तक दोस्तो कुण मान जाते हैं खाला बाद के मान जाते हैं अपने अरिवन्स राए बच्चन हैना दिनकर की रचनाव का शही अनुकरम रेखान कित कीजिए हुंकार रेणुका रस्बंती और वसी इनका क्रम आपको बताना है और दोस्तो आपको क्या करना है आपको जिनवी स हैं दोस्तों तो आपको बहाँ पर हिंदी साहित का संपूर कोर्स लांच किया गया जिसकी फीस दोस्तों है ना 50% से ज्यादा ओफ में दोस्तों ये मात्र 30 तारीक तक आपको 11 रोपे में पीजी टी पीजी टी या फिर दोस्तों आप जूनिया टेट एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इनको याद करना है इनको दोस्तों आप एड़ीशन इसमें ले सकते हैं है ना हिंदी साहित के और हुंकार रेणुका रस्बंती और और वसी ये जो रचना है कि इनकी किरमबद हो जाएंगी यहनि कि उत्तर चला जाता है आपका हुंकार है ना हुंकार रेणुका रस्बंती और वसी यहनि कि आपका जो ये नंबर है वो बिलकुट शही है ठीक है ये नंबर आपका राइट अर्ट हो जाएगा आप तोड़ा सा यहाँ पर देख लेते इनका बिस्तरे तद्ध्यन देख लेते हैं यहाँ पर है ना इसको थोड़ा सा अपन देखते हैं है ना वैसे यह जो बी नमबर है दोस्तों यह बी नमबर सही होगा इसका बी नमबर रेलुका रस्बंती उर्वसी और हुंकार ठीक है बी नमबर इसको देख लो तोड़ा सा यह बी नमबर सही हाँ आपसण गलत है रेलुका वंकार यह आता है और हुंकार रस्वंती दवंडगीत पुरुचेतर सामधैनी रसमी रती निल कुसम दिल्ली और हूर्वसी ठीक है इनको देख लो वह तो ठीक है ठीक है गलत है वो ओफ्शन गलत है रेनुका भूंकार रसबंती ठीक है द्वंदगीत पुरू छेत्र सामधहनी रस्मी रती हैना नील कुसम दिल्ली और वसी परसुराम की पृतिक्षा आत्मा की आखें हारे के हरिनाम हैना धूप और धुआ नेम के पत्ते और इतिहास के आस यह रचनाएं आपको याद रखें ना ठीक है यह हमेशा पूछी जाती है अंगला कॉस्चन यहाँ पर देखो अंगला कॉस्चन ने रचना कारों के सामने रचनाओं को हमें सुमिलित करना है सतरंगनी है ना और बताना है सतरंगनी सतरंगे पंकों वाली अडिमा या फिर रतंबरा के रचनाएं किसकी है तो यह रचनाएं आपसे पूछी जाएंगी दोस्तों यहाँ परपन सीधे सीधे देखो सतरंगनी रचना तो किसकी है अरिबंसराय बच्चन की सतरंगे पंकों वाली रचना किसकी है नागर जुन की ठीक है अडिमा के रचना कार कौन है ठीक है सतरंगनी आप से पूछा जाएगा बोले हरी बंस राय बच्चन सतरंगनी है ना बोले हरी ने सतरंगी दुनिया बनाई है बनाई की नहीं बनाई सतरंगी दुनिया किसने बनाई आपने बनाई की हरी ने बनाई बोले सर हरी ने बनाई तो हरी बंस राय बच्चन ठीक ह सतरंगे पंकों वाली को कौन खा गया बोले सतरंगे पंकों वाली को नांग खा गया नांग खा गया तो नांग अर्जुन ठीक है अडिमा किसकी है अडिमा सूर का अंतरपाथी निराला निराला की है इसको याद रखो रितंबरा के रिचनकार कौन है तो केदारनात मिस्तर प्रभात हैं ये केदारनात मिस्तर प्रभात हैं और हम बिस पाई जनम के बाल करशन भट है हम तो बिस भी डाल देते हैं हम तो जनम से बालों में बिस डाल ले हैं बाल करशन भट बाल में डाल ले बिस है ना तो ये बिस डाल ले हैं बाल में तो बाल कर हरीजन गाता किसकी रचना है हरीजन गाता की रचनाकार बताना है धूमिल है आलोग धनवा है लीराधर जगूरी या फिर नागरजुन हरीजन धनवा की किसकी रचना माने जाती है प्रशन किरमांग 46 में और 46 में आपको पता है हरीजन गाता नागरजुन हरीजन गाता की रिचनकार नागर्जुन माने जाती ठीक है बैदनात इनका बास्तविक नाम कियात्री और दोस्तों माली कियात्री और माली भी इनका उपनाम था माली ठीक है कियात्रा और माली इनका उपनाम था नागर्जुन का है ना और दोस्तों हरीजन गाता कि रिचनकार नागर्जुन इस्वर की अध्यक्षता में लीला हुई थी लीला पढ़ती ना पनकशन लीला तो इस्वर की अध्यक्षता में लीला जगूरी दुनिया रोज बनती है आलोक धनवा है ना मौची राम सुदा मापांडे धुमिल मौची राम शुदामा पांडे धूमिल ठीक है अब इन में से बताईए कौन सा नाम सही है पहला तारसब्टक तारसब्टक दूसरा तारसब्टक तीसरा तारसब्टक कौन सा नाम सही है सही नाम आपको चैन करना है तो कौन सा नाम सही होता इस में से बताईए कौन सा नाम साही होगा तार सब्तक अपन पढ़ते हैं और है ना तो इसमें आपका साही हो जाएगा दोस्तों इतार सब्तक तार सब्तक इसमें साही है है ना बाकी दूसरा तीसरा सब्तक चोथा सब्तक ये भी सही है दूसरा तार सब्तक तीसरा तार सब्तक लेकिन इसमें दोस्तों ये जो गलत है पहला तार सब्तक गलत है ठीक है यहाँ पर ऐसा क्वेस्चन पूछा जाता कौन सा सही नहीं है सही नहीं है तो पहला तार सब्तक सही न अग्गे के बारे में आपको पताई है पृताम दुतीए तरतिए यहाँ पर यहाँ पर पढ़ते हैं ए नंबर पढ़ते हैं यहाँ पर यह पर फेरी की रचनाकार कौन है सीधा सीधा इनको देख लेते हैं, इनको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, मदुलिका की रचनाकार कौन है, तो रामिस्तोर सुकल अंचल है, प्रभात फेरी किसकी रचना है, नरेंदर सर्मा की है, प्रभात फेरी, प्राण भंग की रचनाकार कौन है, रामधारी सेंध दिनकर, तब आपसे पूछा जाएगा मदुलिका की रचना कार कौन है आप क्या बताओगे रामिसुर्स तो कलंचल है प्रभात फेरी ये किसकी रचना है नरेंदर सर्मा की प्राण भंगे रामधारी से दिन कर अंगला क्वेश्चन इस प्रिकार से आपको बताना है की रचना की रचना कोन है राकी की चुनोती किसकी रचना है और दोस्तो राष्टी तरंग ये किसकी है या पिर बेपिलाव है ना या फिर सतरंगे पंकों बाली ए रचनाए किसकी है इन रचनाव को आपको बताना है तो ए रचनाए किसकी माने जाती है तो इन रचनाव को भी अपन फिर से सीधा सीधा देखेंगे ए रचनाए यहां से पढ़ना है अपन को किसी आराम सनगुपति की तो है ना बालकर्ण सर्मा की बिपलाओ गायन बिपलाओ गायन की रचनकार कौन है बालकर्ण सर्मा नबीन ठीक है राकी की चुनोती एक किसकी रचना है सुविद्रा कुमारी चोहान राकी की चुनोती राष्टिय तरंग की रचनकार कौन है गयापरसास तुकल सनेही और सतरंग पंकों वाली की रचना किसकी है तो यह रचना है दोस्तों नागर्जुन की ठीक है तो मौर बिजय चिया राम सरंगुपते विपलाव गायन बालकर्ण सरवा नभीन राकी की चुनोती शुविद्रा कुमारी चौहान राष्टिय तरंग गया परसा सुकलिसन एही और सतरंग पंकों वाली को कौन खा गया बोलिसर नाग तो नागर्जुन आपका बिलको सही हो जाएगा ठीक है नौ बज़े रोज नौ बज़े किलास होती है दोस्तों आपकी 40 मिनिट की किलास होती है अब यहाँ पर आपको चैन करना है यहाँ पर आपको बताना है कि रचना ना तो दर्सन है और ना किसी ज्यानी के प्रोण मस्तिस्क का चमतकार ए तो अन्तिता एक साधारन मनुस्थ का संका को लहिर्दै ही है जो मस्तिस्क के हिर्दै पर चड़कर बोल रहा है रामधारी से दिनकर द्वारा कहा गया एकतन उनके किस काब के सम्मंद में है यह आपको बताना ह यह आपको बताना है पुस्पा जी 50 का आइसर आपको बताना है सभी लोग बताईए रचना ना तो दर्सन है और ना किसी ज्यानी के प्रोण मस्तिस्क का चमतकार ए तो अन्तिता एक साधारन मनुस्थ का संका को लहिर्दै ही है जो मस्तिस्क के इस्तर पर चड़कर बोल रह क्सकता है रामधाई यृश है दिनकर द्वारा कहा गया किНसे क्सकाब के संब्नध में हैं थे जो है कुरू छेत्र के शंबंद में है कि queens रिसमी रति और वसी परसु राम की प्रतीक्षा थे ये दोस्तों, कुरू चेतर से सम्दित है। इए रेचनाए अब आपको करमबद्य नहीं करना है कि्रम बद्य चेन करना है साथ्यूं जन्म काल की आधार पर निम्न लिकित कभियों का तहीं अनुक्रम क्या हो जाएगा जन्मकाल की आधार पर सबसे पहले कौन से कभी आते है अनुराग जी नागरजुन त्रिलोचन नागरजुन या फिर भवानी प्रसाद मिस्र तो यहाँ पर आपका बिलको सही आंसर है कि सर नागरजुन तो आते ही हैं लेकिन इसमें नागरजुन में भवानी प्रसाद मिस्र त्रिलोचन और नरेस मेहता यह आती है तो इनके जर्मकाल को देखो नागरजुन क् SERम 1911 है ना नागरजुन छीक है भवाणी प्रसाद में 1913 चीक है स्रिलोचन 17 नरेस मेहता 21 तो यह आपको आनी चाहिए यह आपको दोस्तो खवाण बद आनी चाहिए नागर जुन 11 है ना भवानी परसाद मिस्तर में 13 है ना स्रिलोचन में 17 और दोस्तों नरेश महता का 21 इनको याद रखोगे है ना 21 दिनकर की किस किर्टी का कथानक करन है बढ़िया प्रशन है बहुत बढ़िया प्रशन है दोस्तों अच्छा प्रशन आपसे पूचा प्रशन क्या है कि दिनकर की किस किर्टी का कथानक करन है करन बताना है किस किर्टी का कथानक है करन कुरू चेत्र का है परसुराम की प्रतीक्षा का है या फिर और वसी का है सबी लोग लाइक जरू कर दीजिए वीडियो को दोस्तो 52 को आंसर दिनकर की किस कृति का कथानक करने है यह प्रशना आप से पूछा गया और 52 में आपने लगा दिया किसर इनकी रचना है तो यह सारी है पुरू छेतर भी इनकी रचना है परसुराम की पृतिक्षा भी है का खंड काब है जिसका कथानक करने है अनरचनाई विराश्टिय सांस्कितिक चेतना प्रगति बादी का भी रामधाई से दिनकर की हैं है ना इनको अपन को याद रख लेना प्रगति सी लेकक संग की इस्तापना लंदन में किसके प्रयासों से हुई थी यह आपको बताना ह प्रश्ण करमांग 53 53 का अंसर आपको चेन करना है और प्रगति सील लेकक संग की इस्तापना लंदन में किसके प्रयासों से हुई थी तो वो प्रयातने हैं दोस्तों अपना C नंबर मुलक राज आनंद वा सज्जीद सज्जाद जहीर है ना मुलक राज आनंद वा सज्जा भारत में कब हुई थी 1936 में लखनव में इसका पहला क्या हुआ था अधिबेशन हुआ था पहले अध्यक्ष कोण थे इसके तो इसके पहले अध्यक्ष थे कोण प्रयम चंद यह सभी को पता होगा ठीक है यह सभी को पता है बहुत वड़िया तो अब यहां पर अपन जहीर ने दोस्तों क्या किया था। सज्जाज जहीर, भारत के ड.. मुल्क राज़ आनंद एवं सज्जाज जहीर ने बिटिस राजधानी लंदन में फ्रगती सी लेकक शंकी इस्थापना की थी। निनके कसी माने जाती इतो को लिखना है वीडियो को लाइक और सेयर जरू करना है दस वजे एक जाम पार यूटूब चैनल में दोस्तों एक किलास आती है आपके लिए हिंदी साइट की वो भी आप अटेंड कर सकते हो सेल्फ स्टेडी किलासेस का एप अभी तक डाउनलोड अगर नहीं किया है तो आज ही सेल्फ स्टेडी किलासेस का एप डाउनलोड करने है और प्रगति बादी काब स्रस्टी है तो वो कौनसी है बर्ग चेतना प्रधान यानि कि आपका जो बी नम्मर बर्ग चेतना प्रधान है वो बिल्कुर सही हो जाएगा ठीक है बी नम्मर आपका सही हो जाएगा और दोस्तों एक तारीक से यानि कि एक अप्रेल से लांच होने वाला है TGT PGT का मौडल पेपर मौडल पेपर यानि कि जिसमें 125 प्रस्ण होंगे 125 में ब्याकरण के भी प्रस्ण होंगे हिंदी साहित के भी प्रस्ण होंगे संस्कृत के भी प्रस्ण होंगे तो कुल मिलाके 125 प्रस्णों का जो मॉडल पेपर TGT PGT में आता है वो लांच होने बाला है एक अपरेल से ठीक है एक अपरेल से लांच होगा तो जिन भी सात्यों को लेना है सुरुआत में बिसेश छूटें भी रहेंगी जैसी भी रहें है ना इनमें से कौनसी रचना केदा ना तगरवाल की नहीं है तो आपको पता है और से केदा ना तगरवाल की बात करोगे तो यूगिकी गंगा इनकी रचना है नेंद के बादल भी इनकी रचना है ये भी आपको याद रख्टेना है ठीक है याद रख्टेना है ठीक है और आग का जहरना और योगधारा का य नागर्जुन की इसको याद रख देना युगधारा आज का जो अपना पहला प्रस्शन है यहाँ पर आपको बताना है यहाँ तक अपने पढ़ दिया था अंगला क्वेश्टन है आपका फूल नहीं रंग बोलते हैं पूल नहीं रंग बोलते हैं कि रचनाकार कौन माने जा था कि सर प्रगतिबाद का जो उदय होता है वो होता है 1936 में प्रगतिबाद के प्रबर्तक कौन है शुमित्रा अनंदन पंत चायाबाद के अंत की घोशना किस रचना से मानी जाती है तो वो रचना है कौनसी योगांत किसकी रचना है योगांत तो योगांत की रचनाकार अब दोस्तों आपको बताना है कि फूल नहीं रंग बोलते हैं ये रचना किसकी है तो आप लगों को बिलकुल पता है बोले सर केदारनाथ गए हो आप केदारनाथ धाम गए है ना बहुत सारे केदारनाथ में फूल नहीं रंग बोलते हैं बोले सर बहां के है ना फूल नहीं रंग बोलते कहाँ पर केदारनाथ में तो आपका ए नमबर केदारनाथ अगरबाल बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है फिर बढ़ते हैं दोस्तों अंगले कॉस्चन की ओर यहाँ पर आते हैं फूल नहीं रंग बोलते हैना युग की गंगा युग की गंगा नींद के बादल आग का आईना अपूर्वा शमय समय पर हैना इत्यादी दोस्तों केदारनाथ अगरबाल की रचनाए माने जाती हैं और केदारनाथ अगरबाल प्रगति बादी का अबधारा से संबंदित हैं यानि कि ये प्रगति बाद के कभी माने जाती हैं कौन दोस्तों अगरबाल योगधारा, सतरंगे पंकों बाली, प्यासी पत्राई आखें, भसमांकोर, तुमने कहा था, ये सबी रचना किसकी है, नागरजुन की मानी जाती है, ठीक है, बात करें दोस्तों, मिट्टी की बरात, तो मिट्टी की बरात, दो लोगों ने रचना की, दोस्तों, इस नाम से, ह आपको बता है, मिट्टी की बरात, कभी आपसे पूचा जाए, कि मिट्टी के बरात की रचना कार कौन है, तो दोस्तों, दो कभी कौन कौन से है, एक कभी है, तो मिट्टी की बरात, दो कभी की रचना है, जिनको आपको याद रख लेना है, ठीक है, अब दोस्तों, निसा निसा निमंत्रण की रचनाकार कौन है कई बार एक कॉस्चन आता है इस कॉस्चन के लिए हमें तयार रहना है बात करना है निसा निमंत्रण की है ना तो जब निसा होती है दोस्तों तो हम क्या करते हैं क्या करते हैं मुलिसर हम हरी का भजन करते हैं निसा के समय हरी का भजन कर तो यहां पर आप को बिल्कुर स्था होती है हम हरी को निमंत्रन देते हैं हरी की आरती करते हैं हरी यानि की भगवान की तो यह हरी स्थाय बच्चन यानि आपका उत्तर बिकल्प नंबर जो भी है वो बिल्कुर सही हो जाएगा ठीक है प्रणाय मूलक व्यक्तिक कापधारा के अंतरगत प्रेम और मस्ति की कविता हैं लिखने बाले हरीवन्ष राय बच्चन निसान मंत्रन इनकी एक रचना है मदू शाला मदू बाला मदू कलस मिलाने आमनी एकांत संगीत प्रणाय पत्री का स से पूछा जाता हालाबाद के प्रबर्तक कौन है फिर पूछा जाता है मासलबाद के प्रबर्तक कौन है है ना तो आपको याद रख लेना हालाबाद के प्रबर्तक हरीवन्ष राय बच्चन मासल मासलबाद के प्रबर्तक रामिस्तोर सोकल अंचल है ना यह चीज भी हित में मार्क्स बादी चेतना की अभी व्यक्ति जिसका अभधारा में देखने को मिलती है उस धारा को क्या कहा जाता है आपको बताना है प्रिगति बादी प्रियोग बादी जनवाद या फिर आकबीता अगर आपने अभी तक सेल्फ इस्टडी किलासेस एप डाउनलोड नह हैना प्रिगति बाद दोस्तों आपको पता है कि मार्क्स बाद यानि कि दोस्तों शमाजबास सामबास्ति प्रभावित माना जाता है कि आपको याद रख लेना हम परते हैं कि राजनिती में जो मार्क्स बाद है हैना या सामबाद है बही दोस्तों साहित में क्या है प्रगतिबाद के प्रबर्तक पंत को माना जाता है प्रगतिबाद दोस्तों आपको पता है कि इसमें अथार्थता का चित्रण मिलता है प्रगतिबादी जो रचनाय होती है उन्होंने दोस्तों ये अथार्थत का वर्ना ने किया है उन्होंने कल्पना के आधार पर रचनाय नहीं की हैना हिंदी साहित में मार्क्स बादी चेतना की अभी व्यक्ति प्रगती बादी काब धारा के रूप में देखने को मिलती है और प्रगती बादी काब की मूल चेतना काल मार्क्स के द्वन्दातमक बहुत एक बाद से दोस्तों अनुप्राणत है और मार्क्स की बहु ये भी आपको याद रखना है दोस्तो इसके बारे में और अंगला क्वेस्चन यहाँ पर पताना है कि मदुसाला का प्रकासन वर्स क्या है आपको पता है दोस्तो 1936 में भारत के लखनव में कहां पर लखनव में एक दोस्तो लेकक संग की स्थापना हुई थी तो वो लेकक सं मधू साला का प्रकासन वर्स आपको बताना सबसे पहले तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि मधू साला के दोस्तो रचनाकार कौन है है ना तो मधू साला के जो रचनाकार माने जाते हैं मधू साला मधू बाला मधू कलस निसा नमंतरन है ना ये सबी जो रचनाकार इनक आपको याद रखेना है ना हरीवंस राय बच्चन दोस्तों इनकी बारे में आपको याद रखेना हरीवंस राय बच्चन के बारे में और इनकी मदूसाला रचना 1935 की है 1935 यानि कि आपका उत्तर हो जाता है बिकल्प नमर एक और जब 1935 की बात आती है तो आपको याद रख में 1935 में एक महा काब लिखा गया था कौनसा महा काब लिखा गया था वो लिखा गया था कौनसा कामाईनी कौनसा लिखा गया था कामाईनी ये भी आपको याद रखते ना ठीक है मदू साला का प्रकास नवर्स 1935 है 1936 में मदू बाला, 1937 में मदू कलेच यह प्रकासित हुई थी दोस्तो इनको याद रख़ लेना और आपको पता है कि अपन बोलते ना कि बेर कराते मंदर मस्जद और मेल कराती मदू साला हैं ना कि दोस्तों वोई मदूसाला जो है ये रचना है मदूसाला मदूकलास और मदूबाला इनको याद रखेना किसकी हैं ये आपको पता होनी चाहिए क्योंकि एकजाम में हमेशा पूछी जाती है नागरजुन किस कापधारा के कभी है प्रश्न किरमान का आप से पूछा जाता ह 62 नागरजुन के बारे में आपको बताना है कि नागरजुन किस कापधारा के कभी माने जाते हैं ये प्रगती बादी कभी हैं ये प्रियोग बादी कभी हैं ये आकभीता के सम्मंदित हैं ये समकालीन कभी हैं नागरजुन किस कापधारा के कभी माने जाते हैं ये आपको बताना है और आंसर हो जाता है आपका पुलिसर नागरजुन की अगर बात करते हो तो नागरजुन का बास्तविक नाम क्या था एक क्वेस्चन यहां से बनता है दोस्तों कि नागरजुन का बास्तविक नाम था क्या बैदनात है ना नागरजुन मैतली में किस नाम से लिखते ना कई आओ रानी हम ढ़ाएंगे पाल की और यही हुई है राय जबाहर लाल की है ना नागरजुन केदारनात अगरवाल रांगे रागव शियो मंगल सेंशुमन स्रिलोचन भारत भूशन अगरवाल शौम ठाक और नीरज बलवीर से हैं है ना आदी प्रगती बादी कभी मान जाती हैं दोस्तों इनको अपन को याद रख लेना इनका बास्विक नाम ता बैदनात मिस्र मैतली में यात्री नाम से लिखते थे हैं ना और इनकी रचनाएं कभी ताएं बाधल को घिरते देखा पासानी रबिंदर के पिरती सिंदूर तिलकित भाल की रचनाएं माने जा जाती हैं दोस्तों है ना इनकी रचना है इनको भी अपन को याद रख लेना ना गरजुन के बारे में सतरंगे पंखों वाली योगधारा तालाप की मचलियां रतिनात की चाची नई पौध बाबा बटेस्तर नात के नई पौध रचना पूछी गई है नई पौध के रच घरना का भाव किस युग की कविता की मुख प्रिविटती रही है सोसक बर्ग के प्रिति घरना के भाव कि आपको बताना है दोस्तों किस बर्ग किस युग की कविता की प्रमुख प्रिविटती रही है प्रश्न किरमांग है अपना 63 और अपने बताया है क्या बताया दोस्तो कि सोसक बर्ग के पिरती घरना का भाव यह अथार्त ता में दोस्तों जिन्होंने रचनाई की हैं वो कभी कौन थे प्रगती बाद किस से प्रभावित था तो प्रगती बाद मार्क्स बाद से प्रभावित था कि सोसक बर्ग के पिरती घरना भाव प्रगती बाद युख की मुक्ः प्रभिरती रही मुक्ः बेसे स्ता रही यह भी आपको यद रख्टिना है और प्रगती बाद का से द्धन थे का अधार मर्क्स का द्वंदातमग भौतिक बाद है राजनीती के छेत्र में जो समाज बा है साहित के छेतर में बही प्रिगती बाद है है ना अंगला क्वेश्चन है कि आग और राग का कभी किस से कहा जाता है ऐसे कौन से साती है जिन्हों ने अभी तक दोस्तों सेल्फ स्टेडी किलासेश एप डाउनलोड नहीं किया एप डाउनलोड करने सभी लोग और आग और राग का कभी बोले सर आग की बात करते हो तो सूरज आग उगलता है दिन में सूरज आग उगलता है दिन में और सबसे ज़्यादा अगर किसी से राग है तो बोले सर सूरज से ही है है ना सूरज से है बोले सूरज ना निकले तो कोई काम नहीं होगा है ना और दोस्तों रशनाव की अगर बात की जाए रामधारिस्नेंदिन करकी tote रेनुका इनकी रचना है उंकार की रचनाकार कौन है हेना रसबंती कि सहां पर्सु रामकि प्रतिक्षा लंभी कविता किसकी है दोस्तो रचनाकिसकी है रशमी औरवसी की रचना कार कौन है हारे को हरी नाम है ना ये रचना किसकी है तो आपको बताना है कि सर ये रचना है किसकी दिनकर जी की दिनकर जी की माने जाती है निराला की प्रमुक रचनाओं की बात करें तो अनामिका अनामिका परिमल गीति का तुलशी दास को कुरमुता और पत्ते की रचनाएं आपको याद रख़नी ना है। कानन कोसम की रचनाकार जैसंकर पिरसाद हैं प्रेम पतक भी जैसंकर पिरसाद की है चित्राधार और कामाईनी भी रचना जैसंकर पिरसाद की मानी जाती है चित्राधार भी याद रख लेना दोस्तो चित्राधार जैसंकर पिरसाद है ना सुमित्रा नंदन पंत की रचनाओ है जैसंकर पिरसाद सोप उच्छवास जैसंकर पिरसाद उच्छवास सुमित्रानंदन पंत गरंती पल्लो गुंजन स्वर्न किरण स्वर्न धूली कला और बूरा चांद लोकायतन इनका महाकाब चिदंबरा के लिए ग्यान पीट प्रुसकार मिला पंत जी की रचनाओं के ल मिला ठीक है लोकायतन इनका महाकाब है गांदी जी के जीवन पर आधारे थे पंत जी का चिदंबरा के लिए 1968 में दोस्तों इनक्या मिला था ग्यान पीट प्रुसकार मिला था इन सारी चीजों को आपको याद रखना है कुरू छेतर का मुक प्रतिपाद क्या है कुरू छे आपको यहाँ पर दिये गए और आपका राइट आंसर है कि जब तक संसार में सदभावना सांती समता और नियाय की प्रतिपाद्य है दोस्तों कि जब तक संसार में संसार में सदभावना सांती समता और नियाय की प्रतिपाद्य है जुद्ध अनिवार है है ना कुरू छेत्र में अंगला कॉस्चन रामधारी से दिनकर की अनुसार कुरू छेत्र में किसका अलंबन लेकर उन्होंने महत्पून प्रस्ण को कृती में उपस्तित किया है आंसर बताना है आपको सभी लोग बताएंगे यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा जिन भी साथ्यों ने अभी तक लाइक नहीं किया है वो प्लीज एक बार लाइक कर देंगे है ना और साथ्यों रामधारी से दिनकर के बारे में आपको बताना है कि किसका अबलंबन लेकर के दोस्तों इन्होंने इन्होंने बताएंगे प्रस्ण किरमांग भीच में और इदिश्टर ये आपको याद रख़े ना है? ठीक है? फिर दोस्तों अन्गले कोश्चन की ओर जाते हैं, अन्गले कोश्चन की ओर बढ़ते हैं, रामदारीशक रेंदिनकर ने अपने काव कुरू छेत्र में भीच में और इदिश्टर का आलम, नन, यानि की व बिशाय लेकर उन्होंने महत्पूर्ण प्रश्ण को किर्ती में उपस्तित किया है। जो मस्तिस के स्तर पर चढ़कर बोल रहा है। जल्दी से इसके बारे में आपको बताना है कि यह जो पंक्तियां है। वो पंक्टियां किसकी हैं बताईए, ये पंक्टियां बताना, ये पंक्टियां किसकी हैं, इसका right answer आपको चेन करना है, इस पंक्टि के रिचनाकार कौन हैं, तो यहाँ पर आपका जो सबसे अच्छा और सही answer हो जाएगा, वो हो जाएगा रामधारिश ने दिनकर है ना डी नम्मर आपका साही हो जाएगा कुरूचेत्र के संदर में रामधारिश ने दिनकर का कतन है कि कुरूचेत्र ना तो कदरसन है ना किसी ज्यानी के प्रौण मस्तिस का चमतकार है एह तो अंतिता एक साधारन मनुस्त का संका को लहड़ाई ही है जो मस्तिस के इसतर पर चड़कर बोल रहा है और ये कतन किसका है आपसे पूछा गया तो आपने बता दिया कि सर ये तो दिनकर जी का है किसका है दिनकर जी का सभी लोग लाइक जरू कर दें एक बार साथियो हैना आतमा का संगराम आतमा से देह का संगराम देह से जीता जाता है रामधाई से दिनकर का यह कतन किस किर्टी के संदर में कहा गया है बताईए आतमा का संगराम आतमा से देह का संगराम देह से रामधा इसे दिनकर का यहकतन किस कृट्टी के संदर में कहा गया प्रश्निकरमांग 68 का आंसर सभी लोगों को बताना है उत्तर क्या हो जाएगा उत्तर बताना है 68 का आंसर आपको बताना है आतमा का संगराम आतमा से और देह का संगराम देह से फ्री मटेरियल भी एप पर बहुत सार आत्मा का संग्राम आत्मा से और देह का संग्राम देह से यानि कि यह पर आपका कुरूच छेत्र बिलकोड सही है स्री नम्मर आपका सही हो जाएगा आतमा का संग्राम आतमा से और देह का संग्राम देह से जी जा जाता है एक अतन रामधाईस ने दिनकर ने अपनी रचना कुरू छेतर में कही है पुरू छेतर में भीसमा ओधिश्टर के माध्यम से धर्म रख चाहे तू युद्ध की आवसकता सिद्ध की गई है इसको आपको याद रखे ना अब यहाँ पर आते हैं दोस्तों प्रगती बादी काब किस बिचार धारा से प्रेरित है प्रगती बादी काब आपको बताना है कि किस बिचार धारा से प्रेरित है क्वेस्टन कई बार पूछा गया है कई एक्जामों में पूछा गया है इसलिए सभी को तयार रहना है प्रगती बादी काब के बारे में आपको बताना है कि किस्ते प्रिरित माना जाता है बताइए प्रगति बादी काब किस विचार धारा से प्रिभावित है कमेंट में जल्दी से आपको लिखना है चार विकल्प हैं आपके सामने आदर्सबाद माक्सबाद अस्तितवाद और गांधी बाद है ना तो प्रगति बाद काब किस वि प्रजटि बादी का अबधारा मार्क्स बादी विचारधारा से प्रेरित है और इस विचारधारा की प्रमुक कभी नागर्जन, त्रेलोचन, हैना सास्तरी, के दारनात अगरवाल आदी माने जाती हैं अंगला कोच्चन प्रस्तुत पंक्तियां किस किर्टी से ली गई हैं अंगला यहाँ पर पंक्ति आपको दी है किस ब्यक्तिक भोगबाद से फूटी बिस्की धारा तड़प रहा है जिसमें पढ़कर मानव समाज एह सारा यह बताना है कि दोस्तों यह पंक्ति किस की है सरोज स्मिर्टी, रामकी, शक्ति पूजा, कामाईनी या फिर पुरू छेत्र कि पंक्तियां कहां से ली गई हैं सेविंटी का आंसर आपको बताना है और सत्तर में आपका अब उत्तर हो जाएगा इस ब्यक्तिक भोगबाद से फूटी बिस्की धारा तडप रहा है जिसमें कर माना उसमाज एह सारा उत्तर चला जाता है कुरू छेत्र क्यानी कि आपका डी नंबर विल्कु सही हो जाएगा हैना कुरू छेत्र आपका राइट अंसर है दोस्तों ये पंक्तियां ली गई हैं कुरू छेत्र से हैना दिनकर कुरू छेत्र से दोस्तों ये पंक्तियां ल बादा रहत बिकास मुक्त हैना असंकाओं से जीवन ये पंक्तियां किस से लिगई हैं ये पंक्तियां आपको बताना है कि सबको मुक्त प्रिकास चाहिए सबको मुक्त समीरन बादा रहत बिकास ये पंक्तियां कहां से लिगई हैं तो यहाँ पर आपको बताना था और ये सब कुरू खेत्र से अंगला कुश्चन आपको चैन करना है कि कुरू खेत्र के प्रतम सर्ग का में प्रारम किस पंक्ती से होता है किस पंक्ती से होता है 72 का अंसर बताना है देश की जट बचाने के लिए इस जाने देश का लजजा विशय या बहे कौन रोता है वहाँ तत तो है कि कोई केवल आवरन इसके बारे में कुरू छेतर के प्रतम सर्ग का प्रारम किस पंक्ती से माना जाता है इसका उत्तर आपको करना है और यहाँ पर यह दोस्तो प्रतम सर्ग का प्रारम कुरू छेतर का माना जाता है कि दोस्तो यह क्वेल आया है कुरू छेतर का प्रतम सर्ग का प्रारम किस पंक्ती से होता है तब यहाँ पर आपका उत्तर चला जाता है बहां बहां इस पंक्ती से होता है यानि कि प्रबंद काब है बाए कौन रोता है बहाँ पंक्ती से होता है दोस्तो इसका प्रारम जबकि अन्य तीनों पंक्तिया संगत है प्रिगति बाद का दार्षने काधार क्या है दार्षने काधार बताना है सामे बाद है अस्तित्त बाद है प्रियोग बाद है या फिर पूंजी बाद है सामे बाद प्रिगति बाद का दार्षने काधार आपको बताना है दार्षने काधार क्या है प्रिगति बाद का दार्ष दार्सने काधार आपको चेंड करना है यानि कि आपको उत्तर 73 का उत्तर बता नहीं कॉस्चन भी कई बार आया है कि प्रगती बात का दार्सने काधार क्या है और बहुत सारे लोगों ने उत्तर बता भी दिया है कि सर अगर प्रगती बात के दार्सने काधार की बात करोगे त अब यहाँ पर question आता है प्रगती बाद का दार्सने का धार है सामवाद जो मार्क्सबाद की देन है इस संबंद में कहा गया कि राजनीती के छेत्र में जो मार्क्सबाद है तो दोस्तो साहित के छेत्र में वही क्या है साहित के छेत्र में वही प्रगती बाद है है ना किस कभी को माक्सबादी चितना का कभी माना जाता है किस कभी को माना जाता है माक्सबादी चितना का कभी धरमबीर भारती को अग्ये हरीवा इसराय बच्चन को या फिर केदारनात अगरबाल को किस कभी को माक्सबादी चितना का कभी माना जाता है माक्स बादी चेतना का कभी इस चार विकल्प है इतना तो हमारे अंदर कॉमन सेंस है कि सर यहाँ पर प्रगती बादी कभीयों की अगर बात करें तो प्रगती बादी कभी देख रहे हैं कौन केदारनात अगरबाल फूल नहीं रंग बोलते हैं इनकी रचना है बहुती प्रगती बादी चेतना के कभी मान जाते हैं यहना किसका संबन्द रामधाई से दिनकर से है रामधाई से दिनकर से बताना है किसका संबन्द है बताईए किसका संबन्द है कामाध्यात्म की समस्या और और एक प्रसंग में भारचीन युद्ध यूगीन शंदर्ब या फिर युद्ध दर्सन या सुदारबाद तो बताना है किसका संबंद दिनकर से है दिनकर बताना है कैनका कभी वो केदार नात अगरवाल को कैनका कभी ठीके तो यहाँ पर आपका दोस्तो पौराणक प्रसंग में भारत-चीन युद्ध का युगीन संदर्ब यहाँ की आपका B-Number बिलकुट सही हो जाएगा ठीके बी नमबर यानि कि आपका ये नमबर जे ए बी और सी ठीक है तो कामाध्यात्मिकी समस्या पौरार एक प्रिसंग में भारत चीन युद्ध का युगीन संदर्ब और युद्ध दर्सन यानि कि ये तीनों साही हो जाएंगे दोस्तों दिनकर से संबन देते हैं सुधारबाद दिनकर से संबन देत नहीं है तो यहां पर अपन देख लेते हैं कि कामाध्यात्मिकी समस्या और बसी में पौरार एक प्रिसंग में भारत चीन युद्ध की युद्ध का युगीन संदर्ब परसुराम की पृतिक्षा में युद्ध दर्सन पुरू छेत्र ओंकार और रस् नहीं है प्रगति बास से नहीं है तो किसका संबन्द नहीं है यह आपको बताना है किसका संबन्द नहीं है प्रगति बास से रामदरस मिस्र का है स्लोचन का है मुक्ति बोध या फिर दोस्तों नागर जुन किसका नहीं है पूछा गया सभी लोग एक बार लाइक जरूर कर नहीं दवाया तो वो बैल आइकन को दवाने जिससे नोटिफिकेशन आपके पास हमेशा के लिए पहुंचेगा रोज पहुंचेगा जिस जो भी किलास होंगी उनका नोटिफिकेशन पहुंचेगा ठीक है तो अब किस कभी का संबंद प्रगति बाद से नहीं है तो बोले सर क इस कभी का पूचा है तो रामदरस मिस्तर का नहीं है यनकी ये नमबर त्रिलोचन का तो है मुक्ति बोध है नागरजुन भी है ठीक है तो एक नमबर आपका सही हो जाता है यहाँ पर रामदरस मिस्तर का संबंद प्रगति बाद प्रगति बाद से नहीं है जबकि मुक्ति बोद त्रिलोचन तता नागरजुन प्रगति बात के कभी मान जाते हैं अंगला क्वेश्चन है फूल नहीं रंग बोलते हैं किसका काब संगरह है बताए फूल नहीं रंग बोलते हैं कि बताना केदारनात अगरबाल नागरजुन त्रिलोचन सास्त्री या फिर रगवीर सहा फूल नहीं रंग बोलते हैं यानि कि 77 का आंसर हमें चैन करना है और आपका बिलकुल सही आंसर हो जाता है फूल नहीं रंग बोलते हैं उत्तर चला जाता है केदारनात अगरबाल फूल नहीं रंग बोलते हैं यानि कि आपका जो एक नंबर है ये नंबर है वो बिलकुल सही ह फूल नहीं रंग बोलते हैं कि केदानात अगरवाल का प्रमो काब संग रहे हैंना यूग की गंगा और दोस्तो मार प्यार की थापें आग का आईना अकाल और उसके बाद नागरजुन की एवं ताप के ताय हुए दिन त्रलोचन सास्त्री की रचना है इनको हमें याद रख लेना है ठीक है और रगवीर सवाए आत्म हत्या की ब्रुद्ध आत्म हत्या की ब्रुद्ध की रचनाकार कौन है तो रगवीर सहाय आत्म हत्या की ब्रुद्ध की रचनाकार कौन है रगवीर सहाय ठीक है इनको याद रख लेना अंगला क्वेश्चन यहां पर बताना है द केदारनाथ अगरबाल, केदारनाथ मिस्तर प्रभात या फिर रामिस और सुकल बताईए यूग की गंगा की रचना कार कौन है सबी लोग लाइक जरू कर दें एक बार लाइक सबी लोग किया करें दोस्तो यूग की गंगा किसकी रचना है कि आपको बताना है और जिन्वी सा तो यहाँ पर याद रखने ना कि यूगी की गंगा किसकी रचना है यूगी की गंगा दोस्तो इसकी रचनाकार है किदारनाथ अगरवाल ठीक है सेलप स्टेडी के लासेज का एप जरूर डाउनलोट कर लो साथि हो किदारना अतगरवाल यानि B saludy की गंगा किसकी रचना है किदारनाथ अगरवाल की यूगी की गंगा रचना की रचना कर किदारना अतगरवाल है है ना इसकी अतरिक फूल नहीं रंग बोलते हैं आग का आईना ये पूछी गई रचना आग का आईना की रचना कार कौन है तो आप क्या बताओगे आग का आईना के दारनात अगरवाल गुल महंदी नींद के बादल है ना ये सबी माने जाती है नींद के बादल भी के दारनात में बोले सर नींद के बादल चो गएते है ना और मुगुल महंदी भी इनकी रचना है केदाना तगरबाल जी की और ये प्रगतिवादी स्रिष्ट कभी मान जाते हैं केदाना तगरबाल ठीक है इतनी चीजें तो सभी को पता है और केदाना तगरबाल किस काब धारा के कभी हैं ये आंसर आपको बताना है सराल आंसर प्रगतिवादी चेतना प्रगतिवादी का अबधारा के कभी माने जाते हैं ठीक है अब यहाँ पर देखो किदाना तगरबाल प्रगतिवादी या प्रगतिवादी के प्रमोक कभी हैं प्रगतिवाद के अन्य प्रमोक कभी में त्रिलोचन त्रिलोचन का याद रखेना बिसुद्ध काबधराबताना है तो सौहनलाल दुवेदी, माकललाल चत्रवेदी, दिनकर या फिर नागर्जुन प्रश्णकिरमा के टी कौन बिसुद्ध राश्टिय काबधरा राश्टिय भाहवदारा का कभी नहीं है कौन सा नहीं है यह आंसर आपको चेन करना है चार सेकंड है सभी लोग बताएंगे वीडियो को लाइक कर देंगे और दोस्तो अपने मित्रों तक सेयर जरू कर दिया करें ये रोज किलास होती है नौ बजे और जिन भी सात्यों को अभी दोस्तो एडवीसन लेना है तो अभी भी मौका है आप एडवीसन ले सकते हो है ना और यहां पर आपका उत्तर सी नंबर ए नागरजुन साब जो है दोस्तो ए प्रगतिवादी कापधारा के कभी है ये राष्टिय भावधारा राष्टिय बिसुद्र राष्टिय भावधारा के कभी नहीं मान जाते है ना और नागरजुन राष्टिय भावधारा के कभी बलकि प्रगति बादी या माक्स बादी बेचारधारा की साथ-साथ राजनेते कभी भी वान जाती हैं जबकि सोहनलाल दुवेदी, माकालाल चुत्रवेदी दिनकर की राष्टिय काबधारा की कभी हैं आज का आपका चेलेंज प्रस्न है